आप देख रहा है मेरा चैनल अपने भाई का चैनल हेर ट्रांस विद बासु तो यार वीडियो काफी लेट से आ रही है जानता हूं मैं जैसा कि आप सब को पता है कि मैं सिफ यूटिप पर काम नहीं करता मेरा खुद का जो जॉब है मैं वह भी करता हूं नाइट शिफ रहती और दिन में बिल्कुल भी मैं टाइम नहीं मिलता मुझको कि मैं वीडियो बनाओ और सोता रहता हूं दिन भर तो सौरी और वीडियो लेट से आ रही है लेकिन ये जो वीडियो मुझको ऐसा लगता है कि वन आप दी मोस्ट इंफॉमेटिव वीडियो होने वाली है मेरे चै चीज के बारे में पूछा तो मैं सोचा यार इस पे एक वीडियो बनाना बहुत ज़ादा जहरी हो गया और मेरे को नहीं लगता अभी तक किसी यूट्यूबर ने इस पे वीडियो बनाया है तो बनाया भी होगो तो मैंने नहीं देखा ऐसा हो सकता है तो फिर भी यार आता हूँ आपको इस चीज से रूबरू कराना क्या कि एक चीज जो आप गलत कर रहे हो उसके वजह से ही आपको जो अच्छा हेर ट्रांस्प्लाइंट सेंटर नहीं मिल रहा है मुझको पता है सौ में से अल्मस्ट नब्बे लोग ये काम ज़रूर कर रहे होंगा और यही तो वो रीजन है जिसके वजह से अपट कोई अच्छा हेर ट्रांस्प्लाइंट सेंटर जो है नहीं मिल रहा है क्योंकि जो यार देखो एक earned a फे तरीखा होता है मतलब एक अच्छा हेर ट्रांसप्लाइंट सेंटर चुनननें का आप वह चीज को फॉलो नहीं कर रहे हो उ इन लोगों ने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया कर लो और वीडियो को लाइक करते रहो मुझे मोटिवेट करते रहो इस तरह की वीडियो बनाने के लिए मेरो को नहीं पता जो करना करो यार सब्सक्राइब के बटन को ठोक ठोक के जो काला कर दो और प्लीज ये वो reason है जिसके वज़े से आपको एक अच्छा क्लिनिक नहीं मिल पाता होता क्या है जब हम लोग क्लिनिक चूज करने वाले होते हैं तो हम लोग directly जम कर लेते हैं कि 100 लिस्ट चाहिए हमें क्लिनिक का और हम उसमें से एक चूज करेंगा जो की बिल्कुल भी गलत तरीका है और Google reviews में सीधे जम करते हैं वहाँ पर हम review पढ़ने लगते हैं 10 review बहुत अच्छे लगते हैं लेकिन एक negative comment देख लिया या दो चार negative comment देख लिया तो mind वहीं पर change होता है transplant नहीं कराने तक का लोग सोच लेते हैं सिर्फ comments की वजह से यार तो मैं यह नहीं बोलूँ हो कि सारे comments जूटे होते यह लेकिन मेरोको ऐसा लगता की maximum जूटी होते हैं ऐसा नहीं है कि सिर्फ जो है अच्छे comment है वो ही सही होता है अच्छे comment होते हैं किसी clinic के बारे में का तरीका नहीं है कि इससे होता क्या है ना कि जब इनिशियल डेज में हम किसी क्लीनिक के बारे में हमको मालों यूटीब से भी पता चल रहा है किसी और जरीय से पता चल रहा तो उसके बाद हम लोग जाते गूगल पढ़ने के लिए 10 कमेंट अच्छे लगते हैं लेकिन अग दूसरों का भी दिखाते हैं बहुत सारे लोग मैं अपनी बात नहीं करो काफी सारे ओनेस यूटीबर ऐसे हैं जो अभी हेर ट्रांस्प्लांटेशन के रिगार्डिंग दूसरे के रिजल्ट दिखाते हैं आप वहां फॉलो करो अपने केस से उनका केस मैच करके देखो कि आपको कौन सा बेटर लग रहा है रिजल्ट कहां के अच्छा लग रहे हैं आपके केस से जो मिल रहा है किसी का केस उसका रिजल्ट कहां पर अच्छा आया है वहां से डिर्टली फॉलो करो यार यहां से जा करके मैं बता रहा हूं बिल्कुल भी नहीं ढूंड पाओगे आ को hair transplantation है कि ऐसी चीज़े ने आप खुद से अपना तो कर नहीं सकते हो तो जाहर सी बात है आपको दूसरे पर trust करना ही पड़ेगा आप ये चीज़ को मान लो अच्छे से ठीक है दिमाग में विठा लो कि बीना trust किये हुए आप transplantation नहीं करा सकते हो बात आती है कि एक अच्छा hair transplant center हम कैसे चुने देखो सबसे पहले तो यार आपको decide करना है कि आपको जो budget है वो कितना है ठीक है आप लोग गलत तरीके से जो है न क्लीनिक decide कर रहो क्लीनिक का सर्च इस तरह से नहीं होता पहले आप अपनी pocket देखो कि आप कितना खर्च कर सकते हो अपने hair transplantation पे ठीक है जोरी नहीं कि कोई एक लाक डेड़ लाक खर्च कर सकता तो हर बंदा कर सकता maximum बंदे जो है middle class और upper middle class lower middle class जाते हैं तो वो इतना ज्यादा खर्च नहीं कर सकते हैं तो सबसे पहले खुछ से पूछो कि आप कितना खर्च कर सकते हो अपने transplantation पे और उसके जरिये ही उसके ही अनुसार जो है आप अपना क्लीनिक चूज करो ठीक है Google reviews को बिल्कुल मत follow करो भाई मैं यही बोलूँगा वहां से आपको कुछ भी मतलब मेरे को नहीं लगता इतना ज़्यादा help होने वाला अगर आपको help लेना है तो आप प्लीज जो है YouTube पर ही देखो कि YouTube पर बहुत ऐसे बंदे हैं जो दूसरों का भी result दिखाते हैं अपना द सकता हूं तो बेजी जक वैसे क्लीनिक में जाओ होता कि आप 10 अच्छे कमेंट पढ़ ले तो एक खराब कमेंट पढ़ ले तो उसके वैसे आपका माइंड चेंज लाता negativity आने लगती हो और hair transplantation में negativity का मतलब एक कत्रा भी आ गया तो आप मतलब जब तक आपका result भी complete नहीं है रहेगा आप हर वक्त इस डाउट में रहो कि क्या जहां से मैंने करवा है वहां से सही है कि नहीं उसके वैसे stress होगा stress के वज़े से और ज्यादा hair fall हो तो यह चीज बिल्कुल मत करो यार अगर आपको एक अच्छा क्लीनिक चाहिए आप पहले अपना budget decide करो उसके हिसाब स क्लीनिक कैसे ढूंड़ो के यूट्यूब पर बंदे result दिखाते हैं ठीक है वहां से आप match करो आपको जहां अच्छा लगता जहां के result आपको ज्यादा अच्छे लग रहे हैं वहां पर बिंदास जाओ दूसरों का result अच्छा आ रहा है definitely आपका भी result अच्छा आएगा इतन पड़ो अब आपको पता है कि मैं कोई बी लॉजिकल बात नहीं करता तो अगर मैं आपको मना कर रहा हूं कि रिव्यूस पर इतना ध्यान मत दो तो क्यों कर रहा हूं इसके लिए मैं आपको ले जाओंगा अपने फोन के स्क्रीन पर और चलो वहां पर हम लोग बात करेंग कोई पैसे नहीं मिल रहा है ठीक है यह मैं सिर्फ आपकी हेल्प करने के लिए कर रहा हूं ठीक है वन्ना मेरे को इस चीज में कभी कोई इंट्रेस्ट रहा ही नहीं है लेकिन अब जब इतने लोग सामने से आकर इस चीज को बोल रहे हैं और मतलब बहुत जादा कन्फ्यू पढ़ेंगा और एक दो ही पढ़ेंगा जादे मेरा में मोटी बस आपको समझाना है कि मतलब क्या आप शीज आपको नहीं करनी चाहिए तो मैं ज्यादा रिविउज नहीं पढ़ेंगा मैं आपको बस एक यह रिव्यू पढ़ने वाला हूं और इसके पाद एक और पढ़ चलो यह भाई ने वहीं का रिव्यू जहां से मैंने करवाया है तो वहीं कही पढ़ते हैं क्यों दूसरे क्लिनिक का पढ़े वर नहां करके मुझको मारेंगे तो अच्छा है कि मैं इसी यहीं कही पढ़ो तो यहां पर एक भाई ने लिखा है वन आफ वास्ट फ्राड क्लि बहुत कुछ लिखा है उतना ज़्यादा डिटेल में नहीं जाते हैं आप खुद भी जह जाकर के चेक करके और पढ़ सकते हो ठीक हो तो रिस्पॉंस में कि क्रिजी का क्या कहना है वो देखते हैं कि क्योंकि जो बाकी भाय उनको सकता समझ में नहीं आए तो बेटा दे कि हिंदी में ही पढ़ा हूं तो इन्हें लिखा कि सबसे पहले तो बता दे कि अगर आप मनी माइंडेड होते तो दस रुपे पर ग्राफ चार्ज नहीं करते और उसमें आपका खाना पीना रहना टेस्ट अगेरा पी आरपी यह सब चीजे इंक्लूड नहीं रहती जो कि लोवेस्ट है इन दी कंट्री लोवेस्ट प्राइज है तो इसके आगे लिखते हैं कि आप जो है मतलब जिसका कोई आधार नहीं है वैसे एलिकेशन हम पर लगा रहे हैं आप क्यों नहीं डारेक्ली हम से आ सारे नेगेटिव कमेंड्स बात का फिरसे मैं आतको बोल रहा हूं की ज horrific नहीं है सारे नेगेटिव कमेंड्स गलत होते हैं लेकिन मेरे ऐसर में लगता है किल रिंस से चिछ एघुज नहीं होना है तो चलो एक और रिवीयू पढ़ते हैं हम लोग ठीक रिंटे आप सेनल फूल जो रिगार्डिंग में इनका क्या कहना है थैंक यू फुर्षेरिंग इनका क्या लिखना है है ठीक है इन्हों न फिर उनको लिखा भी है कि हम लोग किसी तरह से किसी को चीट करने की कोशिश नहीं कर रहें इसमें ही लिखा है और लिखा है कि कम फॉरवर्ड एंड कॉंटेक्ट अस डाइरेक्टी मतलब यह चाहते हैं कि आप डाइरेक्ट सामने आई हमसे बात कीजिए या फिर अगर जो है अगर आपने हमारे यहां से कराया आपको किसी तरह को कोई इशू हुआ है तो आप अपना डीटेल जो है शेयर कीजिए हम आपसे बात करेंगे हम कैसे यकीन कर ले कि आपने हमारे यहां से ही जो है ट्रांस्प्रांटेशन कराया है अग तो उन भाई ने अभी तक जो है यहां पर किसी तरह का कोई रिप्लाई नहीं किया है तो यार में ही समझाने कुछ करो अगर मेरे साथ गलत होगा और फिर माल लो मेरे को क्लिनिक वाले इस तरह से पब्ली करें लिखेंगे तो भाई मैं फिर पब्ली करी ही शुरू हो पर मैं चुप तो बैठोंगा नहीं अमेरे को नहीं लगता कि आप भी चुप बैठोंगा अगर आपके साथ गलत होगा तो यार बोलने का मतलब यही है कि देखो आप जो है ट्रांस्प्लांटेशन सेंटर जो है गलत तरफ से ढूंड रहे हो ठीक है वो चीज आपको नहीं करना है एक सही प्रोसीजर से जाओ अगर आपको अच्छा क्लिनिक ढूंडना है तो यार यूट्यूब पर ही आपको हेल्प मिल जाए क्योंगी एक टाइम ऐसा था जब हेल्प नहीं मिलती थी तब लोग यह चीज़े फॉलो करते हैं जब मैंने ट्रांस्प्लांटेशन कर है आपको वहां से बहुत अच्छा लीड मिल जाएगा आप वहां से जिसका मालों आपको रिजल्ट अच्छा लगता है उस यूट्यूबर से आप पूछ करके सामने वाले का नंबर ले सकते हो कि भाई इन्होंने कहां से ट्रांस्प्लांटेशन करा है अगर आप उस किलिक क्लिनिक कभी नहीं मिलेगा तो आपको क्या करना करनाश के तो यार फूछ को वीडियो जो है समझ में आया होगा मेरे सब्सक्राइबर आप ही लोग हो आप ही इसको बढ़ा सकते हो और मुझको भी मतलब थोड़ा हेल्प कर सकते हो इस चैनल को ग्रो कराने में अच्छा क्लिनिक धुड़ने में किसी तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी देखो यार अगर अगर अच्छा क्लिनिक चाहिए तो सबसे पहले जो सबसे टॉप पर आपको चीज रखनी है वह आपको आपका बजट रखना है कि आप कितना खर्च कर सकते हो ठीक है उसके ब जहां हम जा सकते हैं उनके बारे में ज़्यादा जाने हैं कोशिच करें वहां के रिजल्ट देखने की कोशिच करें अगर अच्छा है तो वहां पर जाए तो उमीद है वीडियो अच्छी लगे और वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज में को इसी तरह सा मोटिवेट करते और और भी वीडियो लाने के लिए इसके बाद कोशिच करूँगा कि जल्दी से केस रिवियो फिर से आ जाए कुछ पेंडिंग में पड़े हुआ है जिन पर काम चल रहा है और कुछ लों के रिजल्ट अभी उतने आये नहीं है कि वीडियो बना सकूँ तो जैसे ही नया अप अब फिर से मिलेंगे तब तक के लिए अपने भाई को दो जाने की ज़्यादत जय हिंदन टेक केर